हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Satya Excellent यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों यहाँ पर हम बात करने वाले हैं एक नई वैकेंसी के बारे में, और ये जो आपकी वैकेंसी निकल के आ रही है जिसके ऊपर लिखा गया साफ साफ west Bengal forest department से आपकी ये वैकेंसी निकल के आ रही है, जिसमें आठवीं के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। और टोटल यहाँ पर वैकेंसी की बात किया जाए तो यहाँ पर 2000 टोटल वैकेंसी निकल के आ रही है, जो कि वन सहायक के पद पर आपकी वैकेंसी है। तो चलिए यहाँ पर पहले तो इसका नोटिफिकेशन हम डाउनलोड कर लेते हैं, उसके बाद आपको दिखाने वाले हैं पूरी जानकारी स्टेप बाय स्टेप। तो वीडियो को कंप्लीट देखिएगा और अभी से वीडियो पर लाइक कर दें, और आईटीआई या आप दसवीं आठवीं पास है तो आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि डेली यहाँ पर मिलती है आपको नई वैकेंसी की जानकारी, जो भी अपडेट आता है सारी जानकारी आपको इस चैनल के माध्यम से दिया जाता है। तो यहाँ पर दोस्तों थोड़ा सा आप नीचे आ जाते हैं, इसकी ऑफिशियल जो वेबसाइट है तो यहाँ पर देख सकते हैं कल के डेट में यहाँ पर आपका इकतीस सात दो हज़ार बीस के डेट में यहाँ पर निकाला गया एक नोटिस, जिसमें यहाँ पर notice and application form van विभाग की तरफ यहाँ पर जारी किया गया है। तो यहाँ पर नोटिस पर डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले तो यहाँ पर आपको क्लिक करना पड़ेगा नोटिस एप्लीकेशन फॉर्म पे। तो यहाँ पर हम क्लिक करते हैं, उसके बाद नोटिस डाउनलोड करके आपको देते हैं पूरी जानकारी। तो वीडियो को कंप्लीट देखिएगा। तो दोस्तों जैसे ही आप नोटिस डाउनलोड करेंगे कुछ आपके सामने इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा। और यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं जो आपका वैकेंसी निकल के आ रही है, यहाँ पर वन सहायक के पद पे आपकी वैकेंसी निकल के आ रही है। और टोटल यहाँ पर पदों की बात किया जाए तो यहाँ पर जो मेंशन किया गया जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर created 2000 post in the new category called one सहायक पद पे आपकी निकल के आ रही है। जिसमें दोस्तों यहाँ पर थोड़ा सा आप नीचे आ जाते हैं तो यहाँ पर आपको समझ में आ जाएगा कि इसका पर मंथ आपको कितना दिया जाएगा सैलरी और कहाँ के कैंडिडेट इसको अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप ध्यान से देखिए जो यहाँ पर तीसरे नंबर पर लिखा गया है ये आपका दस हज़ार रुपये अर्थात टेन थाउजेंड ओनली, अर्थात यहाँ पर दस हज़ार रुपये पर मंथ आपको दिया जाएगा इसमें सैलरी के रूप में। चलिए यहाँ पर हम थोड़ा सा नीचे आ जाते हैं, यहाँ पर बात करते हैं कि किन किन स्टेट को लोग आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। तो ये जो आपकी वैकेंसी निकल के आ रही है केवल west bengal के लोग ही इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। ये जो वैकेंसी है ऑल इंडिया वैकेंसी नहीं है। तो दोस्तों आप किसी और स्टेट के रहने वाले हैं, यदि आप कोई भी छोटी बड़ी भर्ती की जानकारी पाना चाहते हैं तो नीचे स्टेट का नाम अपना जरूर लिखिएगा कमेंट बॉक्स में। चलिए यहाँ पर हम बात कर लेते हैं इसकी एलिजिबिलिटी की। तो जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं जो कि मैंने आपको पहले ही बताया कि जो इसका एजुकेशन क्वालिफिकेशन रखा गया वो का आठवीं पास रखा गया, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं साफ साफ लिखा गया है एप्लीकेशन क्वालिफिकेशन यहाँ पर applicated should have passed at late class eight exam from the recognise school, अर्थात यहाँ पर आठवीं पास के लोग फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। चलिए उम्र सीमा की बात करते हैं एज की, तो यहाँ पर एज लिमिट आपको रखा गया है 18 से 40 ईयर के हैं आप तो फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर जो आपका काउंट किया जाएगा जो एज, वो आपका 1 जनवरी 2020 से आपका काउंट किया जाएगा। और दोस्तों जैसे कि आप सभी को मालूम है कि कोई भी वैकेंसी आती है उसमें एस सी, एस टी और ओ बी सी वालों के लिए छूट दी जाती है, तो इसमें भी आपको उस तरह की छूट मिलेगी। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं जो कि यहाँ पर आपको रखा गया एस सी, एस टी वालों के लिए 5 ईयर और ओ बी सी वालों के लिए 3 ईयर यहाँ पर छूट रखी गई है। थोड़ा सा दोस्तों यहाँ पर हम नीचे आ जाते हैं तो यहाँ पर केवल मेल अप्लाई कर सकते हैं, यहाँ पर फीमेल के लिए यहाँ पर सीट नहीं है। अब दोस्तों ये जो आपका फॉर्म है Offline form भरा जाएगा और मैं आपको बता देता हूँ दोस्तों इसमें बहुत सारे आपको प्रूफ के साथ देना पड़ेगा। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं प्रूफ ऑफ यहाँ पर residence and photo ID, Aadhaar card और वोटर आईडी यहाँ पर लगाना आपको अनिवार्य है। दूसरे नंबर पर आता है आपका ID, date of birth certificate और यहाँ पर आपको आधार कार्ड, पैन कार्ड यहाँ पर है और यहाँ पर जो आपका क्वालिफिकेशन रखा गया है जो आपका आठवीं पास उसका भी आपको मार्कशीट लगाना पड़ेगा। जो इसका सिलेक्शन प्रोसेस है दोस्तों यहाँ पर जैसे कि आप देख सकते हैं इसमें आपका कोई भी एग्जाम नहीं होने वाला है। सिंपली यहाँ पर आपको एक छोटा सा इंटरव्यू देना पड़ेगा, उसके बाद आपका सिलेक्शन इसमें हो जाएगा। जो इसका एप्लीकेशन फॉर्म रखा गया है वो आपका ऑफलाइन रखा गया है। चलिए मैं आपको बता देता हूँ कि आपको कैसे फॉर्म को अप्लाई करना है। बात करते हैं दोस्तों इसका last date की, तो यहाँ पर last date मेंशन नहीं किया गया है, वही केवल लिखा गया है कि आप यदि 30 जनवरी जुलाई को ये फॉर्म अप्लाई नोटिफिकेशन जारी किया गया है तो 7 दिन तक ये आपका 7-8 दिन तक ये आपका फॉर्म भरा जाएगा। और यहाँ पर जो आपका कुछ यहाँ पर मार्क्स के अनुसार यहाँ पर रखा गया है तो इसको भी आप ध्यान से देख लीजिएगा। चलिए इसका हम बात करते हैं कि कैसे आप फॉर्म को अप्लाई करेंगे ऑफलाइन मोड में। तो यहाँ पर हम तो जैसे ही दोस्तों यहाँ पर वीडियो को पुश करके यहाँ पर जो नोटिफिकेशन के सबसे नीचे आएंगे, इसका लिंक मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तहाँ से आप इसको डाउनलोड करके यहाँ पर इसको फॉर्म भरना चाहते हैं तो Offline form भर के और यहाँ पर कहाँ आपको सेंड करना है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर जब आप नीचे आ जाएंगे सारी जानकारी फिल करके, तो यहाँ पर आपको जिस जोन से भरना है तो यहाँ पर आपको दिया गया है, आप वहाँ से भर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं बहुत सारे दिया गया है, तो यहाँ पर जो भी आपको भरना है सीधे यहाँ पर लाइन में आपको वहाँ का कोड, पिन कोड और वहाँ का पता दिया गया है जो कि आप पोस्ट से भर सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं होगा। चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ कैसे आपको फॉर्म को भरना है। यहाँ पर जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा गया है, यहाँ पर आपको फ़ोटो भरना है और यहाँ पर आपका डिस्ट्रिक्ट होना चाहिए और यहाँ पर आप अपना नाम और यहाँ पर नाम, पिता का नाम, डेट ऑफ बर्थ, और यहाँ पर किस कैटेगरी से है आप वो आपको भरना पड़ेगा। उसके बाद एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या है, तो यहाँ पर 8वीं पास आप रख लीजिए, क्योंकि ये जो आपका फॉर्म है केवल 8वीं पास के लिए ही फॉर्म अप्लाई किया जा सकता है। यहाँ पर आपको एड्रेस भरना पड़ेगा, पूरी फुल एड्रेस भरिएगा अपना। और यहाँ पर जब आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको कॉन्टैक्ट फ़ोन यहाँ पर रखना पड़ेगा। उसके बाद यहाँ पर ईमेल if any कोई भी ईमेल आईडी रख सकते हैं, लेकिन यहाँ पर ध्यान रखिएगा जो भी ईमेल आप रखिएगा अच्छा रखिएगा और हमेशा मोबाइल में एक्टिव होना चाहिए, इसको आप ध्यान रखिएगा। उसके बाद जितने भी आप यहाँ पर लगाएंगे, जो कि यहाँ पर डॉक्यूमेंट आपको लगाने की बात किया जा रहा था, जैसे कि यहाँ पर कॉपी आप प्रूफ ऑफ एज सर्टिफिकेट के अनुसार, और यहाँ पर कॉपी ऑफ प्रूफ आप यहाँ पर रेजिस्टेंस, और यहाँ पर कॉपी ऑफ एजुकेशन क्वालिफिकेशन का टू कॉपी जो बोला जाता है उसको लगाना पड़ेगा, और कॉपी कास्ट सर्टिफिकेट आपको लगाना पड़ेगा, जाति प्रमाण पत्र जिसको बोला जाता है। इसके बाद यहाँ पर सिग्नेचर करना है दोस्तों, और जिस डेट से आप अप्लाई कर रहे हैं उसको यहाँ पर डेट आपको मेंशन करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर थोड़ा सा नीचे आ जाएंगे तो यहाँ पर दो तरीके से फॉर्म फिलअप करना है, तो आप इंग्लिश में फॉर्म फिलअप कर सकते हैं या इसमें भाषा में भी फिलअप कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं होगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप नीचे आ जाएंगे तो यहाँ पर बहुत सारे यहाँ पर दिया गए, जो कि जहाँ पर भी आपको निचका पड़ता है वहाँ पर आप भेज सकते हैं, कोई भी आपको दिक्कत नहीं होगा। तो ये थी दोस्तों एक छोटी सी जानकारी, उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। और इस तरह की जानकारी कोई भी पाना चाहते हैं तो नीचे कमेंट में ज़रूर बताइएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा इस तरह की जानकारी पाने के लिए। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।